B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं LIVE10NEWS और मैं हूं आपके साथ साइमा। बिहार में कहने को तो शराबबंदी है, लेकिन यहाँ शराब के तालाब मिल रहे हैं। राज्य में शराब बेचने और छिपाने के लिए तस्कर ऐसे नायाब तरीके ईजाद कर रहे हैं जिसे जानकर पुलिस भी दंग रह जाती है। पूरा मामला बिहार के वैशाली जिले का है, जहां शराब तस्करों ने एक तालाब में शराब छिपा रखी थी। जब पुलिस ने छानबीन शुरू की तो पता लगा कि बोरियों में शराब भरकर तालाब में छिपाई गई थी। जानकारी मिलते ही पुलिस ने छापेमारी की और तालाब से 17 कार्टून शराब बरामद की गई है। पुलिस के मुताबिक शराब की ये खेप होली के मौके पर बेचने के लिए मंगाई गई थी। पुलिस ने बताया है कि शराब की बोतलों पर होली स्पेशल लिखा हुआ था। तालाब से लगभग 17 कार्टून शराब बरामद की गई है और इस पूरे मामले में एफआईआर दर्ज कर आगे की कार्रवाई लगातार जारी है। आपको बता दें कि बिहार के सारण जिले में पिछले साल दिसंबर में हुई जहरीली शराब कांड में अवैध शराब के पीने से कम से कम 30 लोगों की जान चली गई थी। बिहार की नीतीश कुमार की सरकार ने अप्रैल 2016 में पूर्ण शराबबंदी लागू की थी और जहरीली शराब पीने से मरने वालों के परिवारों को मुआवजा देने की मांग को सिरे से खारिज कर दिया था। अब होली के पावन मौके पर इस तरीके से बड़ी संख्या में शराब की खेप मिलने के बाद पुलिस प्रशासन और ज्यादा एक्टिव हो गया है। अब आगे क्या कार्रवाई होगी ये देखने वाली बात होगी। तब तक LIVE10NEWS के साथ आप बने रहें।
दमा, फेफड़ा, कैंसर, टीबी जैसी बीमारियों से हैं परेशान तो Iman TB chest and heart care है एक बेहतर समाधान। संपर्क करें डॉक्टर आजाद आलम से, सेंटर पॉइंट, चकिया रोड, सीवान।